हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बैक प्लेट के बारे में बताऊंगा कि बैक प्लेट क्यों डाली जाती है और मेन चीज़ अगर आपके पास बैक प्लेट का मेजरमेंट नहीं है तो आप बैक प्लेट को किस तरीके से डालेंगे, क्योंकि डॉट लाइन के बिना बैक प्लेट मैंने आपको बताया था पहले वाली वीडियो में कि बैक प्लेट नहीं डाल सकते, लेकिन अगर आपके पास मान लीजिए डॉट लाइन का नाप नहीं है तो आप बैक प्लेट कैसे डालेंगे और इसका क्या फ़ायदा होता है डालने का और इसकी फिटिंग कैसे होती है, तो पूरी डिटेल बैक प्लेट के बारे में आपको इस वीडियो में मैं दूंगा। तो ये सीखने के लिए आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारा फ्रंट है, ये हमारा बैक है, दोनों को हमने एक बराबर डाला हुआ है, ठीक है, रखा हुआ है एक बराबर मिला के देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारी कमर का नाप है वो है सोलह इंच, जो सोलह का हाफ होता है दोस्तों वो आठ इंच होता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये आठ इंच आ रहा है, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पहले से सारा निशान लगा रखा है जिससे कि वीडियो की लेंथ ज़्यादा ना बढ़े, इसलिए मैं आपको अब समझा रहा हूँ। सोलह का हाफ हो गया आठ, ये देखिए आठ इंच, लेकिन बैक में प्लेट हम डालेंगे तो हम यहाँ पे आधा इंच बढ़ा देंगे, जो कि नाप हो जाएगा हमारा यहाँ पे साढ़े आठ। तो साढ़े आठ पे हमने जो ये निशान लिया तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ से जो पहला निशान था वो इतना कर्व में था, ठीक है, और उसका जो दूसरा निशान है वो हमारा थोड़ा सा सीधा हो गया। सीधे निशान का फ़ायदा दोस्तों क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ, आप ध्यान से आप यहाँ पे देखें दोस्तों, किसी किसी लेडीज़ की फिटिंग यहाँ पे दबी दबी आती है, तो ये जो आप देख रहे हैं ना सिलाई, ये जो सिलाई हमारी होती है जो आधा इंच के आसपास का फ़र्क कर रही है, टोटल में आधा इंच का फ़र्क आप देखेंगे तो ये टोटल दो इंच का फ़र्क होता है, और दो इंच का टाइट सूट बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। तो ये जो आप इस तरीके से करेंगे तो यहाँ से जो है बस्ट दबी दबी नहीं आएगी, इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है। अब मेन जो है इसका काम है दोस्तों कमर पे, क्योंकि हमें यहाँ पे ना हिप का नाप आपका चेंज होगा ना चेस्ट का नाप चेंज होगा, जो भी नाप चेंज होगा वो कमर का नाप चेंज होगा, इसलिए हमने कमर में आधा इंच बढ़ा के रख लिया था। लेकिन अब जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर लेंथ नापता हूँ, डॉट लेंथ नौ इंच, सपोज करो मैंने नौ इंच की नापी है, तो यहाँ पर हम इस तरीके से नौ है तो साढ़े नौ पे निशान लगा के दोस्तों बैक प्लेट डालते हैं। लेकिन जो बैक प्लेट हम डालते हैं नॉर्मल सूटों में, आपके पास अगर डॉट डॉट पॉइंट यानी प्लेट लेंथ का नाप नहीं है, क्योंकि जो इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने बताई बनाई है वो आप देख सकते हो, उसमें अगर आपका डॉट लेंथ का नाप नहीं है और आपको बैक में प्लेट डालनी है, किसी कस्टमर के मांगता है वो, ठीक है, तो आप किस तरीके से डालेंगे। लेकिन बैक प्लेट डाली क्यों जाती है आप सबसे पहले समझ लीजिए। एक रीज़न तो आपका ये हो गया, दूसरा रीज़न आप देखेंगे किसी किसी की फिटिंग बिल्कुल ओके होती है यहाँ से, लेकिन आप कमर किसी की हिप ज़्यादा होती है ना तो इस जगह पे अक्सर कपड़ा झोल होता है, फिटिंग पूरी अच्छी है लेकिन यहाँ झोल होता है, तो वो झोल ख़त्म करने के लिए बैक में प्लेट डल जाती है। इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप समझ पाएँ। तो ये हमारा निशान हो गया। अब देखिए मैंने सारा निशान बैक में भी लगाया हुआ है। यहाँ से हमें सिंपल एक निशान दोस्तों यहाँ पे लगा लेना है, सेम ऐसे बैक प्लेट बैक मतलब उसमें एक हिप वाले पे निशान लगा लेना है और इसको हटाने हटा देंगे हम इस तरीके से। अब देखिए पूरा निशान लगा हुआ है। अब मैं आपको समझा देता हूँ दोस्तों, हमेशा ऊपर की तरफ में आपको ऐसे चार इंच लेके निशान लगा लेना है, जैसे मैंने ये निशान लगाया है, ठीक है। और लंबाई में मैं आठ इंच रखता हूँ, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे निशान लगाया मैंने आठ इंच का। अगर किसी के कमर पे ज़्यादा झोल आती है, जो अभी आपको मैंने दिखाया कि पीठ पे जो है इकट्ठी होती है, जिसकी हिप ज़्यादा होती है, तो आप प्लेट लेंथ को थोड़ा सा बढ़ा दें। मैंने नौ इंच कर दिया। नौ इंच करने के बाद ऊपर का हिस्सा तो आपका चार इंच पर रहेगा कमर से, लेकिन नीचे का हिस्सा आपका पाँच इंच पे आ गया, तो नीचे से फ़र्क नहीं पड़ेगा।
उसके बाद यहाँ पे जो हमारी गैपिंग होगी चार इंच के बाद जो कमर का नाप था, यहाँ पे टोटल में हमें आधा इंच सेंटर से रख के एक इंच के आसपास का निशान लगाना है। हमारी जो प्लेट होगी दोस्तों वो इसी तरीके से कवर करेगी, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे कमर का नाप कम हो जाएगा, लेकिन चेस्ट का और हिप का नाप कम नहीं होगा। इसी तरीके से हम कैंची की मदद से इसको ऐसे ऐसे कर देंगे और दूसरी तरफ हमारा निशान आ जाएगा, वो भी मैंने लगाया है, आप देख सकते हैं ये हमने निशान यहाँ पे लगा लिया। अब आप एक्सपर्ट होंगे तो आप बिना मतलब एक दो निशान से ही प्लेट डाल लोगे, लेकिन अगर आप बिगनर हैं तो इस तरीके से भी निशान लगा के आप प्लेट डाल सकते हो जब तक आप नहीं सीख पा रहे, ठीक है। आराम आराम से ऐसे निशान लगाओ, उसके बाद जब एक्सपर्ट हो जाओगे तो आप ये निशान मतलब खुद ब खुद दो निशान से प्लेट डाल लोगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अब आपको मैंने सब कुछ समझा दिया। अब मेन है कि हमें यहाँ पे फिटिंग देनी है सोलह इंच की कमर की। इसको कैसे फिटिंग हम देंगे, क्योंकि कभी-कभी चौक गाढ़ा होने की वजह से किसी वजह से जो है कमर का नाप उन्नीस बीस हो जाता है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो हम उसको मेजरमेंट कैसे लेंगे, तो ध्यान से देखें दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा नाप है, मैं यहाँ पर कट लगा लेता हूँ। ये हो गया हमारा कमर का, हिप का, कमर का और ये चेस्ट का। अब दोस्तों हमारा ये जो रॉन्ग रॉन्ग कट कर रखा ना, ये वाला निशान है गलत। दूसरे निशान पे हमें बिल्कुल सेम यहाँ पे हमने निशान लगाया, आपको दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, दूसरे निशान पे हमने इस तरीके से निशान लगा लिया। अब हम फिटिंग करने जाएंगे और किस तरीके से फिटिंग करेंगे, कैसे प्लेट डालेंगे, सब आपको मशीन पे चल के सिखाते हैं। तो ये देखिए, अब सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पे बैक प्लेट। तो हम इसको ऐसे ओपन करेंगे। अब ध्यान से देखना, एक इंच तो हमारा यहाँ कम होगा और एक इंच हमारा यहाँ कम हो जाएगा। टोटल में दो इंच यहाँ पे कम हो जाएगा बैक पल्ला। तो यहाँ पर हम इसको ऐसे पकड़ेंगे, ये देखिए मिलाएंगे। अब आप निशान देख सकते हैं, यहाँ पर हमें स्टार्ट करनी है और कोई भी पक्का नहीं करना, ठीक है। इस तरीके से आपको बल डाल लेने धागे के और फिर इसको ऐसे पकड़ के यहाँ लगाएंगे सिलाई। ये देखिए मैंने थोड़ी सिलाई लगाई। अब इस सिलाई को ऐसे लगाते हुए जाएंगे। ये जो कमर का निशान हमने लगाया था, इसके बाद ऐसे जाके फिर इसको ऐसे घुमा लेंगे और इसको यहाँ पे ला के उतार देंगे। और दोस्तों ये आप अच्छी तरीके से कैमरे में देख पाएँ इसलिए जो है मैंने यहाँ पे अलग कलर का धागा लिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे आपको इतना धागा छोड़ के कटिंग करना है, आपको यहाँ पे पक्का नहीं करना। पक्का करने से क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे गांठ बन जाती है। जब आप इसको ऐसे सीधा करेंगे ना तो ये जो आपके यहाँ पे प्रेस करेंगे जो फिनिशिंग आएगी वो फिनिशिंग आपकी नहीं आएगी, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब दूसरी तरफ में देखिए, जब आप एक्सपर्ट होंगे तो आपको ऐसे पकड़ना है सिंपल, ठीक है, एक अंदाज़ा हो जाता है। यहाँ लगाएंगे सिलाई और इसको इस तरीके से देखिए, ये आदत के ऊपर होता है, जैसे जैसे आप ज़्यादा सूट बनाते हो। अब ये देखिए दोस्तों बिना निशान के, और ये है हमारा निशान से, ठीक है। आप देखेंगे बिल्कुल इक्वली है, सिर्फ फ़र्क इतना है दोस्तों कि हल्का उन्नीस बीस हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लगाएंगे फिटिंग की सिलाई। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे रखेंगे, ठीक है। ऐसे रखने के बाद हम जो फ्रंट वाला पल्ला है अपना, उसको हम इस तरीके से रखेंगे और रखने के बाद इसको दोस्तों मिला के सबसे पहले हम निशान पे सिलाई लगा लेंगे, इधर भी और इधर भी।
तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा दी और यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा दी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको मैं एक चीज़ समझा रहा हूँ, ध्यान से देखें दोस्तों। यहाँ पे ना जो मैंने कटिंग किया था मार्जिन, वो हमने इसके हिसाब से किया था, लेकिन आप कभी बैक प्लेट डाल लें तो जैसे मैंने यहाँ पे निशान लगाया था तो आपको इसी के हिसाब से कपड़े को कटिंग करना है, ठीक है। ये तो आपको समझाने के लिए मैंने पहले से पहले कटिंग कर लिया था, इस चीज़ का खासतौर पर ध्यान रखें। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि बैक में हमारा कमर वाला निशान जो है वो कम हो गया, देख सकते हैं आप, खिंचाव पड़ रहा है ये आपका, ये आपका कम हो चुका है, लेकिन फ्रंट वाले पल्ले में आपका ये झोल आएगा। अब काफ़ी लोग ये कहते हैं कि बहुत अजीब लगता है, ये बूढ़े लोग पहनते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये फिटिंग जिनको ज़्यादा अच्छी पहननी होती है वो बैक में प्लेट डलवाते हैं। इसमें जो प्रॉब्लम आती है सिर्फ एक प्रेस करने के टाइम पे ही प्रॉब्लम आती है, उसके अलावा आपको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। अब ये देखिए कमर का जो हमारा कट था, यहाँ पे हमने एक ऐसा सीधा निशान लगा लिया है। अब ये निशान हमारा ना इधर से देखें आप, ये सिलाई वाले हिस्से से जितना भी कपड़ा है आपको ऐसे करके बढ़ा लेना है। ये देखिए हमें ऐसे करके बढ़ा लेना है। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने अभी ये पकड़ लिया, यहाँ पर यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन हमारा इतना कपड़ा बढ़ गया, देख रहे हैं आप। इस तरीके से आपको पकड़ना है। अब पकड़ने के बाद आपको जो नाप लेना है, यहाँ से हाफ नाप नापेंगे, ठीक है। सिलाई से आपका नाप नहीं बनेगा। तो झोल ख़त्म करने के बाद अब जो कमर सोलह इंच है तो हमें इसको इंची टेप ऐसे रखना है और अब यहाँ पे हम नापेंगे अपनी कमर। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों थोड़ा बहुत उन्नीस बीस फ़र्क ज़रूर पड़ता है। तो सिलाई पे हमने इंची टेप को रखा, कमर दोस्तों हम नापेंगे, कमर कितनी आ रही है दोस्तों, हमारी कमर यहाँ पे आ रही है सवा सोलह इंच, यानी कि एक पैर ये बढ़ के आ गई। अब हम जो दूसरी सिलाई लगाएंगे तो दूसरी सिलाई में सिंपल सा दोस्तों आपको यहाँ पर एक एक सूत के आसपास एक्स्ट्रा सिलाई लगाते ऊपर से लेके आना है और यहाँ पे लाके दोस्तों आपको नीचे की तरफ मिला देना है। तो यहाँ पे हमारा एक सूत कम हो जाएगा। इसी तरीके से दूसरी तरफ कर लें, ये आपकी कमर सोलह इंच आ जाएगी। तो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर पूरा बताया कि किस तरीके से आप बिना मेजरमेंट के बैक में प्लेट डाल सकते हो, बैक प्लेट डालने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, सारा कुछ इसमें मैं बता चुका हूँ। तो आपको वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएँ।